तो महाराज जी समझाते हैं, राजा भी देखा बादशाह देखियो देखियो जुग संसार। राजा देखियो बादशाह देखियो देखियो जुग संसार।
संसार।
भवसागर में डूब रहे हैं, भवसागर
सागर में डूब रहे हैं।
ताको का विचार, सतगुरु तारण हार। प्राणिया रे सतगुरु तारण हार।
तारण
राजा देखा, बादशाह देखा, देखियो जुग संसार। राजाओं को क्या देखा? हमने उन राजाओं को देखा जैसे राजा हरिश्चंद्र ने अपनी पूरी संपत्ति दान कर दी, अपनी पत्नी को बेच दिया और पुत्र को भी बेच दिया, दान कर दिया परमात्मा के लिए। दान करे से अगर कोई मोक्ष पहुंच जाता तो भजन करने की क्या जरूरत थी। दान करने का फल मिलेगा, दान करने का फल मिलता है, पदवी मिल जाती है, पर गर्व नहीं छूटता है। महाराज जी ने फरमाया, एक शाख में लिखा है, अंतरी मंत्री वेद व्यास जी, मुनजन सैस अठासी होई। ए धर्म राय के मुजरे बैठा, धर्म राय के मुजरे बैठा, नास के ते आयो जोई। संतो चौथे पद नहीं जावे, संतो चौथे पद नहीं राम उन्हीं का राजा महाराजा, राम उन्हीं
पद नहीं जावे। राम उन्हीं का राजा महाराजा।
बेउमराव कहावे। संतो चौथे पद नहीं जा, संतो चौथे पद नहीं।
चौथे पद नहीं जावे, चौथे पद नहीं जावे।
महाराज जी फरमाते हैं, अंतरी मंत्री वेद व्यास जी मुनिजन सैंस अठासी हुई।
अट्ठासी हजार ऋषि मुनि जिन्होंने तप किया, जप किया, व्रत किया, कहाँ पहुंच गए? धर्मराज के दरबार में पहुंच गए। मोक्ष नहीं मिल पाया, चौथे पद में नहीं पहुंच पाए। प्रहलाद ने भी राम राम करा, प्रहलाद ने राम राम करा तो कहाँ पहुंचे? सुन प्रहलाद सुरग लग पूगा, इंदर पदवी पाई। सुन प्रहलाद सुरग लग पूगा, इंदर पदवी पाई।
पाई।
ध्रुपाकाश अटल घर किया, ध्रुपाकाश
आकाश अटल घर किया।
सब जग देखे आई। संतो चौथे पद नहीं जावे, चौथे पद नहीं जावे, संतो चौथे पद।
पद नहीं जावे, संतो चौथे पद नहीं जावे।
राम उन्हीं का राजा महाराजा, राम उन्हीं
राम उन्हीं का राजा महाराजा,
बेउमराव कहावे, संतो चौथे पद नहीं।
संतो चौथे पद नहीं जावे।
बोलो राम। अगर आप राम राम करते हो रोज, अड़सठ तीर्थ नहाए पृथ्वी पर दक्षिणा देवे, कर माला मुख राम नाम ऐसी विधि लेवे। जाका ए फल फूल जन्म अगले नर पावे, स्वर्ग लोक में जाए करोड़ी ध्वज कहावे। सुखराम ज्ञान वैराग बिन मोख न पहुँचे कोई। तीमर मत बैराग रे हद वे हद का होय। कोई इन संसार में गंगा जी नहाए, खूब दान करे और माला को लेकर के राम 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 का जाप करे और बिना भेद के राम राम का जाप करे, तभी वो गुण पैदा नहीं होगा। गुण कौन पैदा करवाएगा? गुरु। सत्य से मिलाएगा, सतगुरु से मिलाएगा, भेद बताएगा। भेदू जके भली विध जाने, कर्मी लखे न सारा, राम रटे परमेश्वर प्यारा, रहे कर्मा सु न्यारा। भेदू जके भली विध जाने। गुरु महाराज जतन करते हैं, जतन करके चेला को चार पंखड़ी, आठ पंखड़ी, सोलह पंखड़ी, बत्तीस पंखड़ी कमलों का छेदन करवा करके ले जाते हैं। इसलिए कहा गुरु बिन भवनिध तरे न कोई, चाहे ब्रंच शंकर सम होई। बगैर गुरु के कोई भव सागर से पार नहीं जा सकते हैं।
हमारे अपने गुरु महाराज बैठालते थे दो घंटे तीन घंटे, फिर कहते थे बेटा अभी कसर रह गई है, फिर छः महीने के बाद मिलूंगा। फिर वो कहते थे इतना ये पूरा करना, जैसे कोर्स करवाते थे, इतना ये कोर्स पूरा कर लेना, फिर छः महीने के बाद बताएंगे। कमी रह जाती थी महाराज फिर छोड़ देते थे। कहते अब ये सांस छोटी हो रही है, अब ये सांस बड़ी हो रही है, अब तुम्हारा आसन हिल रहा है, रीढ़ की हड्डी सीधी होना चाहिए, रीढ़ की हड्डी सीधी नहीं होगी तो गुण नहीं पैदा होगा। ये महाराज बताते थे। बार बार महाराज जतन करवाते थे तो कई सौ बार बताते थे, एक बार समझ में आती थी महाराज की बात, प्रयास करते थे। अब तो सब लोग अपने कहते हैं हाँ ठीक, राम राम करते रहो, करते रहो, करते रहो, ठीक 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 ठीक, न कोई स्थान न कोई पहचान। दौड़ने के लिए तो बोल दिया दौड़ते रहिए, दौड़ते रहिए, चलते रहिए, आखिर हम रुकेंगे कहाँ? आज सत्शब्द की हर जगह बात होती है, सत्शब्द सत्शब्द नए अंक्षर, आखिर वो क्या है? जब वो जागृत होता तो उसके क्या गुण होते हैं और अब हमारे अंदर क्या गुण आ जाते हैं जब सब शब्द जागृत होता है। जैसे कोई गर्भवती स्त्री हो जाती है तो उसके अंदर कौन सा गुण आ जाता है कि उसका अंग बदलने लगता है। ऐसे ही नियंत्रण की जागृति होना एक गर्भवती के समान है। कष्टियां बिना जन्म नहीं होवे, कोटा करो उपाय, ऋतु दान दिया नहीं ठहरे, बाल गर्भ के माए। कष्टियां बिना जन्म नहीं होवे। अब सब कहते हैं मुझे नियंत्रण मिल गया, तो महाराज ने उदाहरण दिया कि कष्टियां बिना जन्म नहीं होवे। कोई स्त्री कहे कि मेरे बच्चा हो गया मुझे नहीं मालूम, तो क्या सत्य मान लिया जाएगा? कष्टियां बिना जन्म नहीं होवे, कोटा करो उपाय, ऋतु दान दिया नहीं ठहरे, बाल गर्भ के माए। जो नियंत्रण वाले गुरु महाराज हैं वो चेले को भक्ति देंगे, नियंत्रण का भेद बताएंगे, तो वो नियंत्रण का गुण आएगा। हीज पुरुष जत जोर, काच सपने नहीं खुले, तपसी या सम नाय रूख बागड़ ने झूले, त्यागी स्वान समान जान जग में नहीं कोई, भेड़ सरोवर अंग फेर गरीब नहीं कोई। मैं न संबोली नहीं, गूंगे समान नहीं मौन, बिन रटना सुख राम के मोख पहुँचो कौन। हीज पुरुष, सबकी तरह बैठा हुआ पुरुष तो दिखाई दे रहा है, मगर वो हीज पुरुष है। हीज पुरुष के अंदर क्या है? बीज नहीं होता है। अब बीज नहीं होगा तो संतान की उत्पत्ति नहीं होगी। अच्छे कपड़े पहरे, माला धारण किए हैं, और स्नेहंचल चेले के अंदर जब ही पहुंचेगा जब गुरु के अंदर होगा। इसलिए महाराज जी फरमाते हैं संसार में ये जानना बहुत जरूरी है। भजन सब कहते हैं भजन करते रहो, भजन करते रहो, दौड़ते रहो, दौड़ते रहो, दौड़ते रहो, कहाँ तक दौड़े? और महाराज जी ने एक बात लिखी, मिलता ही समय मिलाए तो शिश में शाही बाण। जब मुझसे जीव मिलेगा तो मिलता ही समय मिला दूंगा, शिश में शाही बाण। तो वो नियंक्षर पैदा होता है, गुण पैदा होता है, फिर अपने अंदर भी गुण आ जाते हैं। अगर कोई ऐसे नियंक्षर वाले हैं वास्तव में जिन्होंने प्राप्त किया है तो संसार में वो धन्य हैं, उनके गुरु महाराज धन्य हैं जो उनको नियंक्षर मिला है और संसार में बांटने के लिए निकले हैं। महाराज जी फरमाते हैं जिन्हें ज्ञान मिला तो धिक्कार है उनके लिए, अब बांट नहीं रहे हैं, धिक्कार है, धन्य है उनके लिए जिन्हें ज्ञान मिला गुरु से, वो बांटने के लिए निकले हैं। आ जाओ जीवो, आ जाओ जीवो, सब ज्ञान धारण कर लो, इस नौका पे सवार हो जाओ, आवागमन से रहित हो जाओ। हेला देते हैं, हेला दे दे संत पुकारे, हेला दे दे संत पुकारे, काल अचानक मारे रे लो, काल अचानक
दे पुकारे। काल अचानक मारे रे लो हेला
हेला दे दे संत पुकारे, हेला
हेला दे दे संत पुकारे।
आज निरोगा तन तेरा बणिया, आज
आज निरोगा तन तेरा वणिया।
नैण गुदी पर आया वे, नैण
नैन गोदी पर आया वे हेला दे संत पुकारे हेला दे दे संत पुकारे।
हेला दे दे संत पुकारे, हेला।
बोलो राम। संत आवाज देते हैं, सूरज को क्या चाहना है जो पूरे पूरी मांड में भ्रमण करता है। सूरज को क्या चाहना है, पूरी मांड में प्रकाश करता है। ऐसे ही संत जो होते हैं जिन्हें सत्य मिलता है, पूरी मांड में प्रचार करते हैं, आओ राम जी की शरण में आ जाओ, मैंने पाया है तुम भी पाओ। क्योंकि आप भूल गए हो। क्या भूल गए हो कि जात हमारी ब्रह्म है, मात पिता है राम, ग्रह हमारा शून्य में अनहद में विश्राम। हमारी आपकी जाति एक ही है, हम आप ब्रह्म हैं और कौन है? सगे भाई बहन हैं, दूसरे नहीं है, सगे भाई बहन हैं। आप संसार के काम में लग गए, हम भक्ति में लग गए। जब ब्रह्म ज्ञान हुआ तो ये जानकारी हुई कोई दूजा है ही नहीं, सब हमारे हो, आ जाओ, सब लोग आ जाओ। कहाँ चलो? अमरापुरी धाम, अमरापुर की धाम चलो। संत हेला देते हैं, आवाज लगाते हैं, समझने वाले समझ जाते हैं और ना समझते हैं वो ऐसे ही रह जाते हैं। तो महाराज जी फरमाते हैं कि प्राणिया रे सतगुरु तारण हार, प्राणिया रे सतगुरु
सतगुरु तारण हार,
तत्नाम बिन कोई न तीरियो, ना कोई तीरने हार।
नाम बिन कोई न
तत्नाम बिन कोई न तीरियो, ना कोई तीरने।
ना कोई तिरने हार।
सुरगुण आन उपासक सारे, सुरगुण आन
सुरगुण आन उपासक सारे,
दे धरसी विस्तार, सतगुरु तारण प्राणिया रे सतगुरु तारण।
हार। सतगुरु तारण हार।
महाराज जी फरमाते हैं, नाम तो सबको मिल गया, नाम तो सबको मिल गया, मगर तत्व नाम बिन कोई न तिरियो। तत्व क्या है? वो अक्षर, वो सत शब्द। तत्व नाम बिन कोई न तिरियो, ना कोई तिरणे हार। सुरगुण आण उपासक सारे, देह धरसी विस्तार। सुरगुण की पूजा करने वाले संसार में बहुत हैं, देह धरसी विस्तार प्राणिया रे सतगुरु तारणहार। सब संतन की शायद बोले गीता कृष्ण विचार। सब संतन की शायद बोले गीता कृष्ण जन सुख राम कहे जन देखी, जन सुख
तन की शायद कृष्ण विचार। राम कहे जन देखी।
नाम बिना है विकार, सतगुरु तारण प्राणिया रे सतगुरु तारण प्राणिया रे सतगुरु
सतगुरु तारण हार प्राणिया रे सतगुरु तारण हार। सतगुरु तारण हार।
बोलो राम। प्राणिया रे सतगुरु तारणहार। तत् नाम बिन कोई न तिरियो, ना कोई तिरने हार। प्राणिया रे सतगुरु तारणहार। ये गीता में भी लिखा है, सब संत भी कहते हैं। अगर मोक्ष जाना चाहो तो संतों की शरण में जाना पड़ेगा। प्राणिया रे सतगुरु तारणहार। तो महाराज जी फरमाते हैं, पूरा गुरु मिलिया साची सूझ पाई, पूरा गुरु मिलिया साची सूझ पाई, रटो राम नामा आछी बिरिया आई, रटो राम नामा आछी बिरिया आई, पूरा गुरु मिलिया साची सूझ पाई। इस मानव तन में आ गए हो और कहीं अगर यह चीज मिल जाए, नयनक्षर की चर्चा हो रही हो, तो आप फौरन उन गुरु से क्या ले लो, ज्ञान ले लो, ज्ञान ले लो, भक्ति में लग जाओ तो क्या मिलेगा आपके लिए? वो भेद मिलेगा। काशी मथुरा वृंदावन में नहीं मिलेगा। कहाँ मिलेगा? आपके घट के अंदर। मैं को कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में, ना तीर्थ में, ना मूर्त में, ना एकांत निवास में, ना मैं क्रियाक्रम में रहता, नहीं योग संन्यास में। पाई नर देही भरत खंड आयो, पाई नर देही भरत खंड आयो, बंछे इंद्र ब्रह्मा ऐसो तन पायो। बंछे इंद्र ब्रह्मा ऐसो तन पायो, पूरा गुरु मिलिया साची सूझ पाई। आपको जो देही मिली है ये करोड़ों वर्षों के बाद मिली है, यानी तैतालीस लाख बीस हजार वर्ष बीतने के बाद आपको क्या मिला है? ये मानव तन मिला है। अब वो भी कितने समय के लिए मिला है? पहले तो आयु बहुत हुआ करती थी, इस कलयुग में ही पहले अभी चालीस पचास साल पहले काफ़ी आयु हो जाया करती थी, अब आयु घटने लगी है, घटने लगी है। साठ साल, सत्तर साल, सौ साल तक बस। अस्सी साल के बाद शरीर काम नहीं करता है। तो महाराज जी फरमाते हैं, पाई नरदेही भरत खंड आयो, इस नरदेही का उपयोग कर लो। बंछे इंद्र ब्रह्मा, इस देही को ब्रह्मा विष्णु महादेव सब कहते हैं हमें एक बार मानव तन, तन दे दो। ओह प्रभु मानव तन दीजे भरत खंड के माही, केवल भक्त करा संत सेवा और करा कुछ नहीं। केवल की भक्ति करेंगे, संतों की सेवा करेंगे और कुछ नहीं करेंगे। ये कौन कहते हैं? देवता। मगर आप एक ऐसे व्यक्ति हो, आपको परमात्मा ने जन्म दे दिया यहाँ मृतलोक में, तो आप खाने, अच्छे कपड़े पहनने, अच्छे मकान में रहने की इच्छा करते हो। बिल्कुल नाम को भूला दिया आपने। और युगों के जो जीव थे, और युगों के जीव कलयुग में हमें जन्म मिल जाता तो हम मोक्ष चले जाते। एक रामायण में प्रसंग आता है, एक बार काग जी और गरुड़ जी में संवाद चल रहा था। तो काग जी बोले, मैं हर युग में आता हूँ, हर युग में आता हूँ, राम नाम का गुणगान करता हूँ, पृथ्वी लोक पे रहता हूँ, और युगों में मुझे कोई कष्ट नहीं होता है। जब कलयुग आता है तो मुझे घोर कष्ट होता है। कलयुग के जीव राम नाम को भूल जाते हैं। स्त्रियां अपने केस कटवा लेती हैं, सड़कों पे नाचती हैं। धर्म लुप्त हो जाता है, अधर्म चालू हो जाता है। ये प्रसंग चल रहा था।
तो गरुड़ जी बोले, इसका मतलब है कि कलयुग बहुत बड़ा पापी है, कलयुग बहुत बड़ा पापी है। बोले ना ना, ये बात मत कहो, ये बात मत कहो। करसी सोई भुगत सी, प्राणी पुण्य और पाप। सुनो जो सब सुख राम के, कहा बेटो कहा बाप। इसमें एक पराक्रम बहुत बड़ा है। चारों युग झगड़ते हुए एक बार आए विष्णु भगवान के पास, झगड़ा हो गया चारों में। चारों कह रहे थे मैं बड़ा, मैं बड़ा, मैं बड़ा। सतयुग कह रहे थे हम बड़े, द्वापर कह रहे हम बड़े, त्रेता कह रहे हम बड़े। अब इसका निर्णय कैसे हो? इसका निर्णय कौन करेगा? इसका निर्णय विष्णु भगवान करेंगे। विष्णु भगवान के पास पहुंचे सतयुग, इशारा कर दिया बैठ जाइए। द्वापर बैठ जाइए। त्रेता, उन्हें भी इशारा कर दिया। तीन को बैठाल दिया। अब चौथे आए कलयुग, उनसे बाहां पसार के भेटे, अहो प्रभु तुम भूप ने आई, आप न्यायप्रिय राजा हो। तो तीन युगों ने सोचा कि हमारा तिरस्कार कर दिया, कलयुग का सत्कार करा और हमारा तिरस्कार कर दिया। जाने लगे। भगवान ने कहा ठहरो ठहरो, अभी तो कोई बात ही नहीं हुई है, जरा सब लोग ठहरो। तो सबसे पूछा कि आपने क्या करा? बोले हमारे युग में अगर किसी बेटा ने पाप कर दिया तो हमने उसके बाप को भी नरक में डाल दिया। किसी बाप ने अगर पाप कर दिया तो उसके पूरे परिवार को नरक में डाल दिया। हमने किसी के राज्य को भी नरक में डाल दिया। ऐसे सबने अपनी अपनी बात कही कि हमने जिसने पाप करा तो हमने पूरे राज्य को नरक में डाल दिया, राज्य में किसी ने पाप करा तो पूरे देश को नरक में डाल दिया। कलयुग से कहा कि आपने, आप बताइए। तो कलयुग ने कहा कि जो करता है हमारे यहाँ वही भरता है, हमारा न्याय है। और युगों में तपस्या करने से एक लाख वर्ष, पचास हजार वर्ष, पच्चीस हजार वर्ष जो ये मुक्ति करती होती थी, एक से मुक्ति हो, होती थी। कलयुग में कैसे मुक्ति होती है? कलयुग केवल नाम आधारा, सुमिर सुमिर नर उतरई पारा। कलयुग में सिर्फ राम नाम का ही आधार है। कलयुग में सिर्फ राम नाम का ही आधार है। कलयुग में कोई चौबीस घंटे राम नाम का जाप कर ले, कलयुग में कोई 24 घंटे राम नाम का जाप कर ले वो मोक्ष चला जाएगा। मगर विडंबना यह है, कलयुग में सारी चीजें अच्छी लगती मगर राम नाम नहीं भाता है। वाल्मीकि तुलसी से कह गए ऐसा कलयुग आएगा, बिना खड़क के छत्री हुए हैं शूद्र ही राज चलाएगा। पति सती कोई बिरली होए सब जग दुखिया हो जाएगा। बेटा मात पिता नहीं चीने तिरिया नहीं लगाएगा, सो तिरिया पति को नहीं चीने आन पुरुष मन भाएगा। वाल्मीकि तुलसी से कह गए ऐसा कलयुग आएगा।